नमस्कार आप देख रहे हैं नेशन भारत और मैं हूं मनोच चतुरवेदी 16 और 17 तारीक को प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी जो है देश के जो मुख्य मंत्री हैं अपने राज्यों के उनसे सीधा समवाद करेंगे वीडियो कॉन्फरेंसिंग के माध्यम से सोला और 17 तारीक को प्रधान मंत्री पहले बात करेंगे और करोना से उत्रपन इस्थितियों की मौझूदा जो इस्थितियां हैं उसके उस उसके बाद मेघाल है पस्टिम मंगाल और उसके बाद वहां के मुख्य मंत्रियों से प्रधान मंत्री करोना के संक्रमण की जो इस्थिती है उसे जानकारी जुटाएंगे उसके बाद 17 तारीकों प्रधान मंत्री जो हैं वो अधिकारियों से जो अधिकारी है स्वास्त विभ निर्देश देंगे मुख्यमंत्रियों को क्या सलाह देंगे यह सब जो है उसी समय तए होगा लेकिन अंदर के शुत्रों से जो खबर आ रही है उसमें यही कयास लगाए जा रहे हैं कि प्रधानमंत्री मौधी जो है वो राजी के मुख्यमंत्रियों को राजीों को ही अधिकार देंगे कि परिस्थिती आप ज़्यादा बहतर समझ रहे हैं कि आपके राजी के कौँन से जिले कितने संक्रमित हो रहे हैं कौँन रेड जोन में हैं, कौँन और किस जिले को छूट देनी चाहिए और किस जिले को छूट नहीं देनी चाहिए और वास्तों में ये सच्चाई भी है कि राजी का मुख्य मंत्री और राजी के जो अधिकारी है ये ज्यादा बेहतर जो है परिस्थीतियों को समझ सकते हैं और समझ रहे हैं उसके हिसाब से जैसी छूट प्रधान मंत्री ने दी ह है वैसी छूट मुख्य मंत्रियों को दे कर कहेंगे कि ये पूरा फैसला आप लीजिए केंद्र से जो मदद है वो आपको हमेशा दी जाएगी आप जिस तरीके की मदद केंद्र से मांगेंगे आपको हमेशा दी जाएगी लेकिन कुछ राजी आपको पता है ऐसे भी हैं ज ऐसे कि पस्चिम मंगाल के मुख्य मंत्री ममता बनर जी केंद्र सरकार के निर्दोसों का सरयाम जो है वह वहां पे औहेलना हो रहा है जिसके कारण जो है पस्चिम मंगाल में भी संक्रमन की संख्या बड़ी तेजी से बढ़ रही है आपको पता है कि महरास्त और दिल्ली का आकड़ा जो है वह कहां छूरा है सुप्रीम कोड को दखल देने पड़ा है दिल्ली के सरकार को कि आप ऐसा है कि जल्द से जल्द ये टेस्टिंग की सुविधा बढ़ा ही है अस्पतालों में सुविधा बढ़ा ही है और बड़ी तेज फटकार लगाई भी है सुप्रीम को लेकिन लोगों के मनों में ये भी घर कर गया है कि कहीं प्धां मंत्री जब भी मुख्य मंत्रियों से बात करते हैं तो अगले दिन लokडाउन का एलान हो जाता है तो क्या फिर इस बार पर भी जो है वो लाकडाउन का एलान होगा इस पर हमारी भी नजर बनी रहेगी आप बने रहेए नेशन भारत चैनल के शाथ नेशन भारत चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़दी कोई शला हो तो हमें अवशिली लेटिस्ट खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल नेशन भारत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाए ताकि कोई खबर छूट न पाए